हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 6.1 का क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं क्या है। An edge of a variable cube is increasing at the rate of 3 centimetre per second. एक क्यूब है, उसकी जो एज है, साइड है, वो 3 सेंटीमीटर पर सेकेंड से क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। इसका मतलब अगर हम साइड को x मानते हैं तो dx by dt हमें दे रखा है 3 centimetre per second. How fast is the volume of the cube increasing when the edge is 10 centimetre long. तो अब हमें क्या करना है, वॉल्यूम फाइंड आउट करना है कि वो कितनी स्पीड से इंक्रीज होगा। अब यहां पे हमें दे रखा है rate of change of side और यहां पे फाइंड आउट करना है rate of change of volume. तो इन दोनों बातों में डिफरेंस है as compare to question number 3 के। देखो कैसे करेंगे। यहां पे सबसे पहले क्या मानो, एज ऑफ द क्यूब मान लो, लेट एज ऑफ क्यूब वो मान ली हमने क्या है, एक्स सेंटीमीटर, और rate of change of side दे रखा है हमें, तो यहां पे क्या दे रखा है, rate of change of edge वो हमें क्या दे रखा है, मतलब dx by dt। As तो हमने x मानी है तो dx by dt हमें दे रखा है 3 सेंटीमीटर पर सेकेंड। ये डाटा हमें गिवन है। अब हमने क्या देखना है, यहां पे वॉल्यूम के अंदर इंक्रीमेंट निकालना है, तो वॉल्यूम ऑफ क्यूब क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ क्यूब किसके इक्वल होता है, साइड का क्यूब, साइड मानी है हमने x, तो x का क्यूब। अब हमें वॉल्यूम के अंदर इंक्रीमेंट निकालना है, किसके रिस्पेक्ट में निकलेगा, टाइम के रिस्पेक्ट में, तो यहां पे क्या हो जाएगा, dv by dt। Volume के अंदर क्या हमारी x की टर्म है, तो हम इसको क्या कर सकते हैं, यहाँ पे टाइम के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव डायरेक्टली नहीं कर सकते, तो क्या निकलेगा यहाँ पे इसका dv by dt का, पहले निकालेंगे dv by dx, फिर निकलेगा dx by dt। dx से dx cut गया, आ गया ना dv by dt के इक्वल। तो अब देखो ध्यान से, यहां पे हमारे पास क्या आ गया, dv by dt equal to d by dx of volume किसके इक्वल है, x cube के, into dx by dt। और dv by dt हमें फाइंड आउट करना है, तो dv by dt equal to x cube का डेरिवेटिव क्या हो गया, 3x square into dx by dt हमें दे रखा है कितना, 3 है। तो ये वैल्यू क्या आ गई मेरे पास, dv by dt equal to 3 3 जा नाइन एक्स स्क्वायर। तो derivative of volume with respect to time मेरे पास आ चुका नाइन एक्स स्क्वायर के इक्वल। अब हमने बताना है जब एज की वैल्यू 10 सेंटीमीटर लॉन्ग हो तो हमारा वॉल्यूम क्या होगा। तो यहां पे क्या लिखेंगे हम, at x equal to 10, तो हमारा dv by dt equal to क्या हो जाएगा, 9 इंटू एक्स स्क्वायर है तो मतलब 10 का स्क्वायर, तो क्या हो गया dv by dt equal to 9 multiply 10 का स्क्वायर क्या हो गया 100, तो dv by dt equal to किसके आ गया मेरा, 9 की 100 से मल्टीप्लाई 900 सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड।
इतना वॉल्यूम हो जाएगा हमारा जब साइड हमारी क्या होगी, 10 सेंटीमीटर होगी। क्वेश्चन क्लियर हो गया, ठीक है। अब देखो आपके माइंड में एक चीज आ रही होगी, सर एक्स का डेरिवेटिव यहां पे डीवी बाई डी टी निकाला आपने, इसका डेरिवेटिव ऐसे क्यों नहीं किया डायरेक्टली एक्स क्यूब का टी के रिस्पेक्ट में? कैसे करोगे एक्स क्यूब का टी के रिस्पेक्ट में? हो ही नहीं सकता, क्योंकि हमें जो दे रखा है वो dx बाई डी टी दे रखा है। और अगर हमें यहां पे सरफेस एरिया निकालना होता, एक्स के रिस्पेक्ट में ही कोई चीज निकालनी होती, तो हम इसको डायरेक्टली डेरिवेटिव कर लेते। विद रिस्पेक्ट टू एक्स करना होता, ds बाई डी एक्स करना होता, वो कर सकते थे हम। क्लियर है? कोई ज्यादा डिफिकल्ट चीजों में मत घुसो, अभी सिंपली इनको समझो क्या चीज दे रखी है, हमें क्या चीज फाइंड आउट करनी है। थोड़े से डिफिकल्ट क्वेश्चन जरूर हैं बट ध्यान से करने पड़ेंगे। Thank you students for watching nexa classes video.